रेड्मी Y3 हो चुका है लाँच मैं आपको यहां रेड्मी Y3 के बारे में ऐसी खासेते बताने वाला हूँ जो इसे दूसरे स्मार्ट फोन से अलग करती हैं जैसे इसकी कीमत, कैमरा या बैटरी तो यह रही रेड्मी Y3 की वो खासेते हैं जो आप भी जरूर जानना चाहेंग नमबर दो, अब बात करते हैं इसकी सबसे बड़ी खासेत की और वो है इसका कैमरा, फ्रंट साइड में आपको मिलता है 32 मेगा पिक्सल का सैलफी कैमरा, इसमें आपको EIS फीचर भी मिलता है, यानि कि अगर आप चलते हुए वीडियो बनाएंगे तो वीडियो ज्यादा हि की नहीं बनेगा, इससे आप एक प्रेमियम फीचर कह सकते हैं जो आपको यहां 10,000 रुपे के फोन में मिल रहा है, कैमरा क्वालिटी की बात करें तो आप यहां एक फोटो देख सकते हैं जो एकदम क्लियर है और जब हम इसे जूम करके देखते हैं तो आपको पता चलता है कि क्लियरिटी काफी अच्छी है, इसके साथ ही इसमें आपको AI पोट्रेट मूड और ऑटो HDR जैसे फीचर से भी मिलते हैं, नमबर तीन, इसके रियर साइड में आपको डूल केम सेटप मिलता है, इसमें कैमरा 12 मेगा पिक्सल का है और दूसरा कैमरा जो है वो 2 मेगा पिक् जो एक Octa-Core प्रोसेसर है, GPU आपको इसमें मिलता है Adreno 506 नमबर पांच, अब आते हैं इसके डिजाइन पर, तो इसमें आपको साधारन ग्रेडियन नेबल की Aura Prism डिजाइन मिलता है, जो कि सिंपल ग्रेडियन से जादा आकर्शक है और ये इस फोन को एक प्रीमियम लुक देता है, आपको ये फोन तीन रंगों में मिलेगा, पहला elegant blue, दूसरा prime black और तीसरा है bold red, नमबर छे, ये फोन आपको दो अलगलग variant में मिलता है, जिसमें की 3GB RAM और 32GB storage आएगी और साथ में जो दूसरा variant है वो है 4GB RAM और 64GB storage के साथ है, यदि आप अपने फोन की storage को बढ़ बारे में बात करें, तो इसके 3GB और 32GB वाला जो variant है उसकी कीमत है 9999 रुपे, जबकि जो दूसरा variant है उसकी कीमत है 4GB और 64GB वाला जो है उसकी कीमत है 11999 रुपे, इसके operating system की बात करें तो इसमें आपको MIUI 10 मिलता है जो की Android 9.2 पर आधारित है, बैटरी भी इसकी अची है औ अगर हम यहां फोन की security की बात करें तो इस फोन में आपको fingerprint sensor और face unlock भी मिलता है, कुल मिलाकर इस smartphone के लिए आपको अत्यदिक मूल नहीं चुकाना पड़ेगा, आप इसे कम कीमत में खरीच सकते हैं और आपको कम कीमत में अच्छे features मिलेंगे, camera अच्छा है, features अच्छे हैं, performance भी ठीक ठाक है, battery अच्छी है, लेकिन inbuilt storage बहुत कम है, 32 GB, ज्यादा तर लोगों के लिए इसमें SD card ही प्रयोग करना पड़ेगा, यदि आपका budget कम है तो आप इसे चुन सकते हैं, यदि आप storage के लिए SD card लगा कर काम चला सकते हैं, storage के लिए आप card खरीच सकते हैं, तो अ आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं, अगले वीडियो में, thank you and bye.